जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे नवंबर माह के तुला राशिफल के बारे में। एक नवंबर से 30 नवंबर तक का समय तुला राशि के लोगों के लिए कैसा रहने वाला है। तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस महीने कई ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा। साथ ही एक ग्रह ऐसे हैं जिनका एक वर्ष के बाद राशि परिवर्तन होगा। इस महीने सूर्य, मंगल, बुध, शुक्र अपनी राशि बदलेंगे और वहीं गुरु बृहस्पति लगभग एक वर्ष के बाद अपनी राशि परिवर्तित करेंगे और यह परिवर्तन नवंबर माह की शुरुआत में ही होने वाला है, इसलिए ये महीना विशेष तौर पर लाभदायक सिद्ध होगा। नवंबर माह के पहले सप्ताह 5 नवंबर को गुरु धनु राशि में प्रवेश करेंगे। सूर्य 17 नवंबर को वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे। मंगल 10 नवंबर को तुला राशि में प्रवेश करेंगे और बुध 7 नवंबर को तुला राशि में प्रवेश करेंगे। वहीं शुक्र 21 नवंबर को धनु राशि में प्रवेश करेंगे। शनि मकर में है, राहु मिथुन में और केतु धनु राशि में है। तो ये महीना बृहस्पति के इस राशि परिवर्तन की वजह से बेहद खास हो जाता है, क्योंकि बृहस्पति गुरु गुरु बृहस्पति जो होते हैं वो देवताओं के गुरु कहलाए जाते हैं और तुला राशि के लिए इस समय ग्रहों की स्थिति बेहद अनुकूल होने वाली है। ये महीना आपके लिए एक यादगार महीना रह सकता है। इस महीने आपके पास धन की आवक बढ़ेगी, आपको कई सोर्स से धन लाभ कमाने का मौका मिल सकता है। शुक्र जो कि तुला राशि के स्वामी हैं, इस महीने आपको भौतिक सुख सुविधाओं में वृद्धि कराएंगे। आपकी वाणी में मधुरता होगी। यात्राओं का आपके लिए योग बनेगा। काफी ऊर्जावान आप खुद को महसूस करेंगे। 10 नवंबर को मंगल का राशि परिवर्तन होगा, जो कि आपके लग्न में बैठेंगे, यानी आपके लग्न में मंगल आने वाले हैं, जिससे आप पूरे महीने एनर्जी से भरपूर रहेंगे और पूरी एनर्जी के साथ अपने सभी कार्यों को करेंगे। वहीं बुध भी 7 नवंबर को तुला राशि में आएंगे, तो आपके लग्न में मंगल और बुध एक साथ रहेंगे। 17 नवंबर तक सूर्य भी आपके लग्न में बैठे होंगे, यानी ये त्रिग्रही योग बनेगा जो आपके लिए बेहद लाभदायक रहेगा। मंगल की कृपा से आपको भूमि, भवन, वाहन का सुख मिलेगा। इस समय आपके काम करने की गति बढ़ेगी। आप खुद के व्यक्तित्व को निखारने की कोशिश इस समय करेंगे। धार्मिक कार्यक्रमों में भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा। इस महीने शुक्र और मंगल का योग आपके लिए बेहद लाभदायक साबित होगा। इस समय में आपके पास धन आएगा ही आएगा। इस समय कहीं से भी धन आए, लेकिन चाहे वो आपका कहीं उधार दिया हुआ धन हो, कहीं फंसा हुआ पैसा हो, लेकिन इन दिनों में 10 नवंबर से 20 नवंबर के बीच में आपके पास धन आएगा ही आएगा।
क्योंकि शुक्र मंगल का परिवर्तन योग आपको धन दिला, दिलाने का कार्य करेगा। शुक्र जो है वो भौतिक सुख सुविधाओं के कारक ग्रह माने जाते हैं और मंगल है वो भूमि भवन वाहन के कारक ग्रह माने जाते हैं। तो ये दोनों मिलकर आपके लिए यहाँ भाग्य वृद्धि का कार्य कर रहे हैं। इस महीने खर्चों का योग भी बना हुआ है, खर्चे भी आपके हो सकते हैं और साथ ही अपने जीवन साथी के साथ आपको संयम से बात भी करनी होगी, वरना जीवन साथी के साथ नोक झोंक में विवादित स्थितियां बन सकती हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।